हेलो बच्चों, आज हम आपका बारहवां पाठ पर्यावरण का क्या नाम है जिसका चोंच और पंजे, इसको पढ़ेंगे। तो चलो पढ़ते हैं। देखिए और लिखिए क्या कि चित्र में तुम्हें कौन कौन से पक्षी दिख रहे हैं। तो आप इस इमेज में देखो कि आपको कौन कौन से दिख रहे हैं। तो इसमें कंठफोड़वा, बया, कबूतर, मोर, तोता, कौवा, है ना, बगुला, ये सारे पक्षी दिख रहे हैं। नेक्स्ट, चित्र में गाय बकरी भी दिख दिखाई दे रहे हैं। तुमने उन्हीं पक्षी को तो नहीं माना? तो नहीं, गाय और भैंस, गाय और बकरी तो ये अलग अलग हैं, ये पक्षी थोड़ी हैं। इनमें कौन सा पक्षी तुम्हें सबसे सुंदर लग रहा है और क्यों? तो सबसे सुंदर कौन सा है? मोर, क्योंकि इसके सिर पर मुकुट है, इसकी गर्दन नीली है और बहुत सारी विशेषताएं हैं। अपने क्षेत्र में अन्य पक्षियों के नाम लिखिए, उनमें से कुछ के चित्र बनाइए। तो आप ये करना। कक्षा में साथियों के साथ गोल घेरे में बैठ जाइए और अपने आप को कोई एक पक्षी मानकर उसकी आवाज़ निकालिए और बताइए कि वह क्या क्या खाता है। तो ये आप आराम से क्लास में करना। और राजस्थान के कुछ पक्षियों के बारे में जानें। हुदहुद, तो ये इमेज आप देखो किसकी है, हुदहुद की। यह बादामी रंग का होता है, पूंछ और पंखों पर काली धारियां होती है, सिर पर कलंगी होती है। उड़ान शुरू करते समय और उतरते समय कलंगी फूल की तरह खिल जाती है। लंबी घुमावदार चोंच की सहायता से यह जमीन के अंदर मिलने वाले कीड़े मकोड़ों को खाता है। यह खेती के लिए लाभदायक है। नेक्स्ट है बया। क्या आपने बया को देखा है? यह एक छोटी सी किंतु बुद्धिमान चिड़िया होती है। अपने खूबसूरत तुम्बीनुमा घोंसले बनाने की कारीगरी के लिए प्रसिद्ध है। इनके घोंसले खेतों के आसपास के पेड़ों पर लटकते देखे जा सकते हैं। ये दिखने में घरेलू चिड़िया जैसी होती है, किंतु इसकी चोंच मोटी और पूंछ छोटी होती है। यह मोटी पत्तों वाली घास को चीर चीर कर पतले धागेनुमा तंतु निकालती है। इस तार से अपना घोंसला तैयार करती है। यह खेतीहर जमीन के आसपास झुंडों में रहती है तथा खूब शोर मचाती है। यह सुबह में कभी कभी अनाज की पकी फसलों को चट कर देती है। नेक्स्ट, गुड़ावन। यह वजनी पक्षियों में से एक है। यह अपने अंडे आकार के कारण शुतुरमुर्ग के जैसा दिखाई यह अपने बड़े आकार के कारण शुतुरमुर्ग के जैसा दिखाई देता है। इसके सिर पर काला रंग होता है। राजस्थान के थार में मरुस्थल में इसकी संख्या दुनिया में सबसे ज़्यादा है। यह घास में रहना पसंद करता है। यह अत्यंत शर्मीले स्वभाव का होता है। इसे शर्मीले पक्षी और सोन चिड़िया के नाम से भी जाना जाता है। यह कीड़े मकोड़े अनाज खाता है। वर्तमान में इसकी संख्या कम होती जा रही है। इस प्रजाति को बचाने के लिए उन्नीस सौ इक्यासी में इसे राजस्थान का राज्य पक्षी घोषित किया गया। सोचिए और बताइए, क्या बया ज़्यादातर खेतों के आस पास वाले पेड़ों पर ही घोंसला क्यों बनाती है? बया को घोंसला बनाने के लिए मोटे पतले घास की ज़रूरत होती है, जिसको चीरकर वह पतले धागेनुमा तंतु निकालकर घोंसले बनाती है। यह घास उसे खेतों में ही मिलती है, इसलिए बया ज़्यादातर खेतों के पास वाले पेड़ों पर ही घोंसले बनाती है। हुदहुद खेतों के लिए लाभदायक क्यों है? हुदहुद लंबी घुमावदार चोंच की सहायता से ज़मीन के अंदर मिलने वाले कीड़े मकोड़ों को खाती है। इसे खेतों के कीड़े मकोड़े खत्म होते हैं जो फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं। दूसरे खेत की मिट्टी को कठोरता कम होती है। ये दोनों ही स्थितियों खेतों के लिए लाभदायक है। गोडावन हमारा राज्य पक्षी क्यों है? राजस्थान के थार के मरुस्थल में गोडावन पक्षी की संख्या दुनिया में सबसे ज़्यादा है। इसे शर्मीले पक्षी और सोन चिड़िया के नाम से भी जाना जाता है। वर्तमान में इसकी संख्या कम होती जा रही है। इस प्रजाति को बचाने के लिए उन्नीस सौ इक्यासी में इसे राज्य का, राजस्थान का राज्य पक्षी घोषित किया गया। आपने कई पक्षियों को पेड़ की टहनियों एवं तारों पर बैठे देखा होगा। ये पक्षी नीचे क्यों नहीं गिरते? कई पक्षियों के पंजे होते हैं जिनके आगे फैली तीन उंगलियां और पीछे की ओर एक उंगली होती है। ये टहनियों पर बैठने में मदद करती है, जैसे गौरैया का। इनकी पीछे की उंगलियां शाखा पर अच्छी पकड़ बनाए रखती है। पक्षी जब पेड़ की टहनियों या तारों पर बैठता है तो उसके शरीर पर का बोझ इनके पंजों पर आता है। इस बोझ के कारण उनके पंजे अपने आप मुड़कर टहनी पर मजबूत पकड़ बना लेते हैं। इस कारण पक्षी सोते हुए भी डाल से नहीं गिरते। हमारा राज्य पक्षी गोडावन है। हमारा राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? तो कौन सा है? मोर।
अलग अलग पंजे क्यों? इस तरह के पंजों जिनके बीच में झिल्लियाँ होती है तैरने में मदद करती है, जैसे बतख के, ये तैरने के लिए होते हैं पंजे। और नेक्स्ट, इस तरह के पंजे जिनके आगे फैली तीन उंगलियां और पीछे एक उंगली होती है, टहनियों पर बैठने में मदद करते हैं, जैसे गोरैया। पैर के आगे की ओर फैला इस तरह का पंजा नरम सतह पर चलने में मदद करता है, जैसे ह्यूरोन। और नेक्स्ट है, इस तरह का मजबूत पंजा तो बहुत थोड़ा मुड़ा हुआ और तीखे नाखूनों वाला होता है, शिकार को पकड़ने में मदद करता है, जैसे गिद्ध का। इस तरह दो आगे और दो पीछे वाले पंजों की उंगलियां पक्षियों को पेड़ों पर और खड़ी सतह पर चढ़ने में मदद करती है, जैसे कठफोड़वा। नेक्स्ट, अलग अलग चोंच क्यों? इस तरह की मुड़ी हुई चोंच और नुकीली चोंच पक्षियों को मांस को चीरने फाड़ने में मदद करती है, जैसे चील की। नेक्स्ट, इस तरह की पतली लंबी मुड़ी हुई चोंच फूलों का रस चूसने में मदद करती है, जैसे शक्कर खोरे की। नेक्स्ट, इस तरह की लंबी चोंच कीचड़ में से कीड़े मकोड़े निकालकर खाने में मदद करती है, जैसे सैंड पाइपर की। अगली है, इस तरह की मजबूत चोंच लकड़ी को तोड़कर कीड़े मकोड़े तक पहुंचने में मदद करती है, जैसे कठफोड़वा की। नेक्स्ट देखो, इस तरह की मोटी छोटी चोंच मजबूत चोंच अनाज और बीज को तोड़कर खाने में मदद करती है, जैसे ब्लू रोबिन की। पता कीजिए और लिखिए। इन पक्षियों के पंजों और चोंच देखिए और कुछ अनुमान लाइए, जैसे कहाँ कहाँ दिखते हैं और क्या खाते होंगे। तो जो फर्स्ट है वो बगुले की है, तो यह बगुला है। यह तालाबों, झीलों आदि के किनारे दिखता है तथा पानी में छोटी छोटी मछलियों को खाता है। नेक्स्ट, यह ब्लू रोबिन है। यह पेड़ों पर दिखती है, अनाज एवं बीज खाती है। नेक्स्ट, यह कठफोड़वा है, तीन नंबर। यह पेड़ों पर दिखता है। इसकी मजबूत चोंच लकड़ी को तोड़कर कीड़े मकोड़े तक पहुंचने एवं उसे खाने में मदद करती है। नेक्स्ट, यह बाज है। यह पेड़ों पर रहता है तथा पशु पक्षियों का मांस खाता है। नेक्स्ट, यह शक्करखोरा है। यह पेड़ों पर रहता है तथा फूलों का रस चूसता है। नेक्स्ट, यह बया है। यह खेतीहर जमीन के आसपास झुंडों में रहती है तथा अनाज की फसलों को चट कर जाती है। नेक्स्ट, सैंड पाइपर है। यह पानी में रहता है।
इसकी लंबी चोंच कीचड़ में से कीड़े मकोड़े निकालकर खाने में मदद करती है। नेक्स्ट उल्लू, इसकी लकड़ी के खोखलों में रहता है और कीड़े मकोड़े खाता है। जब पक्षी जब पेड़ की टहनियों या तारों पर बैठता है तो उसके शरीर का बोझ उसके पंजों पर आ जाता है। यह बोझ के कारण उनके पंजे अपने आप मुड़कर टहनियों पर मजबूत पकड़ बना लेते हैं। इसी कारण पक्षी सोते हुए भी डाल से गिर गिरते नहीं हैं। आप विभिन्न प्रकार के पक्षियों के चित्र इकट्ठा कर अपनी कॉपी में चिपकाइए। जानकारी एकत्र कीजिए कि लोग पक्षियों की देखभाल के लिए क्या क्या करते होंगे। हाँ, अब हमने सीखा, क्या सीखा? पक्षी अलग अलग तरह के होते हैं, इनके पंजे और चोंच अलग अलग काम आते हैं। जाना समझा। अब बताइए क्या पक्षी का आपके आसपास पक्षियों का अवलोकन करके उसकी जानकारी लिखिए। तो ये आप खुद करोगे, पक्षी का नाम लिखोगे, फिर पक्षी का रंग लिखोगे, उसके पंजे कैसे हैं, वह क्या खाता है, कहाँ रहता है और उसकी चोंच कैसी है। अब कितनी बार क्या बात लिखी हुई है, पक्षी लगते एक तरह के, सॉरी पक्षी लगते एक तरह के, चोंच व पंजे अनेक तरह के। नेक्स्ट लेसन हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में।